हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana Pandey Marg Darshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करने जा रही हूँ आज Ekadashi के बारे में कि Padmini Ekadashi, कमला Ekadashi या पुरुषोत्तमी Ekadashi को आपको क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए और किस दिन इस Ekadashi का व्रत करना आपके लिए श्रेष्ठ और सर्वोत्तम होगा, इस बारे में भी जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, Ekadashi वैसे भी व्रतराज कहा जाता है। व्रतों की श्रेणी में सबसे ऊपर रखा जाने वाला व्रत Ekadashi व्रत है और इस बार की Ekadashi तो बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि ये अधिक मास में आ रही है। अधिक मास पुरुषोत्तम मास यानी कि भगवान नारायण के मास में इस Ekadashi का पढ़ना विशेष शुभ होता है और इस Ekadashi का व्रत धारण करना, व्रत नहीं भी धारण करते हैं तो इसके नियमों का पालन करना आपके जन्म जन्मांतर के पापों को जलाकर भ्रष्ट, नष्ट कर देता है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस Ekadashi को संपूर्ण नियमों के साथ Ekadashi व्रत का पालन करना। व्रत नहीं भी करते हैं तो नियमों में कोई भी त्रुटि न करें, इससे भी Ekadashi व्रत रहने का ही पूर्ण फल प्राप्त आपको होने वाला है। तो दोस्तों, चलिए बात कर लेते हैं कि इस Ekadashi का व्रत हमें कब रखना है और इस Ekadashi में और कौन-कौन सी सावधानियां रखनी है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले कहना चाहूँगी, एक प्रार्थना है आपसे कि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी साथ-साथ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की जानकारियाँ आपको इस चैनल पे एकदम साफ सुथरे तरीके से मिलती हैं और चैनल के साथ जुड़े रहेंगे तो इन जानकारियों की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों, इस Ekadashi को पुरुषोत्तम मास में पड़ने के कारण ये और अधिक महत्वपूर्ण हो जाती है। यानी जिस महीने का ही नाम पुरुषोत्तम यानी कि नारायण का नाम है, तो उस महीने की Ekadashi, उसकी तो बात ही अलग है। अब चलिए ये देख लेते हैं कि ये Ekadashi पड़ किस दिन रही है, किस दिन इस Ekadashi का व्रत आपको धारण करना है। Ekadashi तिथि की प्रारंभ हो रही है और कब हो रही है तो देखिए, वैसे तो इस Ekadashi का व्रत 29 जुलाई को रखना है। 29 जुलाई यानी शनिवार को Ekadashi होगी। Ekadashi तिथि का प्रारंभ हो रहा है 28 जुलाई शुक्रवार को दोपहर दो बजकर इक्यावन मिनट पर और इसका समापन कब होगा तो 29 जुलाई शनिवार को दोपहर एक बजकर पाँच मिनट पर। ये Ekadashi सर्वोच्च और साफ सुथरी है। इस Ekadashi में किसी भी तरह का मतभेद नहीं है, क्योंकि द्वादशी युक्त Ekadashi का व्रत करना सभी जनों के लिए श्रेष्ठ माना जाता है। इसलिए शनिवार के दिन Ekadashi का व्रत आप लोग अवश्य धारण करिए। शनिवार 29 जुलाई। Padmini Ekadashi व्रत के पारण का सही समय क्या है? आप तो जानते हैं Ekadashi का व्रत रख लेना उतनी बड़ी बात नहीं होती है जितना कि सही समय पर सही तरीके से पारण करना होता है। तो देखिए, पारण में कुछ विशेष सावधानियां रखनी होती है, जैसे कि पारण से पूर्व अनाज का दान अवश्य करना होता है आपको। तो अनाज का दान आप लोग कर लीजिए। साथ साथ पारण के समय आपको सरसों के तेल का भोजन नहीं करना होता है, लहसुन प्याज युक्त भोजन नहीं करना होता है। पारण में दो ही समय भोजन किया जाता है, क्योंकि तीसरे समय यदि तीसरे टाइम आप भोजन करते हैं तो वो एक त्रिजटा को चला जाता है। इसलिए लौकी की सब्जी बनाई जाती है, भरते का वो मतलब खाया जाता है, यानी कि जिसमें सरसों के तेल का उपयोग ना हो ऐसा भोजन किया जाता है। मसूर की दाल और ये मूली वगैरह का जो है पारण में सेवन नहीं किया जाता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। पारण का सही समय जो है वो 30 जुलाई रविवार को सुबह पाँच बजकर इकतालीस मिनट से आठ बजकर अट्ठाईस चौबीस मिनट तक होगा। तो दोस्तों इस समय, इस काल में ही आप इस व्रत का पारण करें। देखिए, व्रत रख लेना बहुत बड़ी बात नहीं होती है, इसके नियमों का संपूर्ण पालन करना आपके लिए बहुत बड़ी बात होती है। तो नियम कब से प्रारंभ होते हैं? तो जैसे कि Ekadashi 29 तारीख को है तो 28 तारीख से ही आपको कुछ नियमों में बंधना होता है। क्या करना होता है? तो 28 तारीख यानी कि दसवीं तिथि में आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना होता है। मसूर की दाल, मूली इत्यादि का सेवन नहीं करना होता है। मांस मदिरा की तो बात ही अलग है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। और एक दिन पूर्व ही स्त्रियां हैं तो अपने बालों को धो करके साफ सुथरा हो जाइए। और उसके बाद आपको करना ही है कि सुबह सवेरे दसवीं के दिन की बात कर रही हूँ, दसवीं के दिन आपको चावल का त्याग करना होता है, क्योंकि Ekadashi संपूर्ण जो फल चाहते हैं वो दसवीं, Ekadashi और द्वादशी, तीन दिनों का ये नियम पूरा लेना आपके लिए अनिवार्य होता है, तभी मिलता है Ekadashi व्रत का संपूर्ण लाभ। तभी तो कहा जाता है कि ये व्रतराज है, ये व्रतों में सर्वश्रेष्ठ व्रत इस व्रत को कहा जाता है। तो दोस्तों तीन दिनों का ये नियम आपके लिए अनिवार्य है। कैसे करना है, क्या करना है, इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले आपसे कहना चाहूँगी, इंस्टाग्राम फेसबुक पर मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो आप लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ। और ये नंबर जो आप देख रहे हैं इस पर कुंडली दिखाने के लिए कोई पूजा पाठ नहीं लग रही है, तो निश्चित रूप से जीवन में कोई ना कोई ऐसी बाधा है जो कि पूजा पाठ का संपूर्ण फल आप तक नहीं पहुंचने दे रही है। तो ऐसी कोई दिक्कत आपके जीवन में भगवान न करे कि किसी के जीवन में है, लेकिन आपके द्वारा की गई पूजा पाठ यदि निष्फल हो रही है तो आपको ग्रहों के बारे में ज़रूर जानना चाहिए कि क्यों और कैसे, किस दोष के कारण आपकी पूजा पाठ और आपकी देव कृपा बाधित है। उसके लिए इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है दोस्तों कि Ekadashi का नियम दसवीं तिथि से प्रारंभ होकर के और द्वादशी यानी कि पारण तक चलता है। तो पारण का नियम भी मैंने बता दिया, दसवीं को क्या क्या करना है वो भी बता दिया। दसवीं तिथि में आ, शाम के समय आपको सूर्यास्त से पहले ही भोजन कर लेना होता है। तो यदि भोजन में आप मीठी चीज़ नहीं खा सकते हैं, नमक वाली खा सकते हैं, तो चावल का त्याग आपको दसवीं तिथि में भी करना है। Ekadashi तिथि में भी चावल का त्याग वो लोग करें जो लोग की व्रत धारण नहीं कर सकते हैं, वो लोग चावल का त्याग करें। और Ekadashi तिथि में जो भी व्रत रख करके दान करते हैं वो लोग ध्यान रखें, Ekadashi के दिन जल का दान किया जाता है, फलों का दान किया जाता है, फलों के जूस का दान किया जाता है, लेकिन अनाज का दान नहीं किया जाता है। किसी भी देवी देवता को अन्न का भोग भी Ekadashi को नहीं लगाया जाता है। तो जो लोग शिवलिंग पे चावल प्रतिदिन चढ़ाते हैं वो Ekadashi को न चढ़ाएं, क्योंकि किसी भी देवी देवता को अनाज का भोग इसलिए नहीं लगाया जाता है। शास्त्रों में कई स्थानों पर ऐसा वर्णन मिलता है कि Ekadashi का व्रत देव भी रखते हैं, इस कारण Ekadashi को तुलसी जी को जल भी नहीं दिया जाता है, उन्हें भोग भी नहीं लगाया जाता है, तुलसी के पत्ते भी नहीं उतारे जाते हैं। एक दिन पूर्व आप तुलसी के पत्ते, जब ये वीडियो देख रहे हैं सूर्यास्त होने से पूर्व तुलसी के पत्तों को ज़रूर आप उतार लें, क्योंकि नारायण का भोग आप उस दिन लगाएंगे, बिना तुलसी पत्र का नारायण भोग स्वीकार नहीं करते हैं। इसलिए एक दिन पूर्व तुलसी के पत्ते उतार कर रख लीजिए।
और तुलसी के पत्ते ग्यारह दिनों तक बासी नहीं होते हैं, तो बार-बार हम इनका पूजा में उपयोग कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है कि जब आप Ekadashi तिथि का व्रत रख रहे हैं तो उनतीस तारीख शनिवार के दिन शनिवारी Ekadashi है, इसलिए पीपल पूजा आप अवश्य कर लें। किसी भी पुराने पीपल के पास जाइए, वहाँ लक्ष्मी नारायण का साक्षात वास होता है, तो वहाँ एक लोटा जल में दूध और मीठा डाल करके ज़रूर चढ़ाइए और सात परिक्रमा आप लोग अवश्य कर लीजिए। हर Marg Darshan परिवार के यदि आप हिस्सा हैं तो मैं ये समझाना चाहती हूँ, आपसे कहना चाहती हूँ कि आज पीपल का स्पर्श कर लीजिएगा। स्पर्श मात्र करने से लक्ष्मी नारायण की साक्षात कृपा आपके ऊपर बरसेगी। तो देखिए, मैं चाहती हूँ कि आप अपने जीवन में खुश रहें, प्रसन्न रहें। यदि Marg Darshan को आपने सब्सक्राइब किया है तो आपका एक बटन नहीं, ये विश्वास है आपका, और मैं उस विश्वास पे पूरी तरह से खरा उतरने का प्रयास करती हूँ। देखिए, कभी-कभी स्थितियाँ ऐसी विपरीत होती हैं जिस विपरीत स्थिति में भी हमें वीडियो बनाना होता है, तो इस वीडियो के लिए कि कहीं कोई गलती आपसे न हो जाए, आप कोई गलती न कर दें, Ekadashi आप दूसरे दिन न रख लें, क्योंकि देखिए हमारा तो चैनल है, दो दिन अगर हम वीडियो बाद भी बाद में भी बनाएं तो कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो इस समय रेगुलर नहीं आ पा रही है क्योंकि थोड़ी सी स्वास्थ्य की दिक्कत है हमको। तो आपको आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप चैनल के साथ जुड़ें। यदि आपको पसंद आती है तो, नहीं तो बहुत सारे चैनल है, आप किसी को भी देख सकते हैं। लेकिन रही बात विश्वास की, जैसे कि आप लोग कहते हैं कि दीदी आप बता दीजिए कि आप हमको इस बारे इस बारे में क्या करना चाहिए, तो ये चीज़ महसूस होता है कि नहीं आपका विश्वास है मुझ पर, और मेरी भी ये जिम्मेदारी बनती है कि आपको गलत करने से रोकूं, आपको सही Marg Darshan दूं। तो इसलिए ज़रूरी है चैनल के साथ जुड़े रहना। ये काम आप लोग कर लीजिएगा। दूसरी चीज़ मैं बात कर रही थी कि आपको किसी भी स्थिति में भगवान विष्णु की पूजा में तुलसी पत्र ज़रूर डालना है। सुबह सवेरे जगिएगा और शनिवार के दिन पीपल पूजा ज़रूर कर लीजिएगा। शाम को पीपल के नीचे एक दीप ज़रूर प्रज्वलित कर दीजिएगा, सरसों के तेल का, घी का। वैसे सरसों के तेल का शनिवार के दिन यदि प्रज्वलित करते हैं तो ज़्यादा श्रेष्ठ परिणाम की प्राप्ति होती है। दूसरी चीज़ है कि शनिवार के दिन है तो आ, पीपल पूजा तो आपने कर लिया, लेकिन ज़रूर करिएगा, मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। और अगली चीज़ है कि शनिवार के दिन Ekadashi का दिन है तो आप अपने घर में फोटो, मूर्ति, जहाँ भी आपने भगवान विष्णु को रखा है, शालिग्राम जी हैं या फिर लड्डू गोपाल जी हैं, यदि कोई मूर्ति रूप में है तो आज पंचामृत से उनका अभिषेक करिए, पीले चंदन से उनका श्रृंगार करिए, इत्र लगाइए, उनको वस्त्र पहनाइए और आज उनको पीले फूलों की माला समर्पित करिए, केले का भोग लगाइए। लेकिन केला आज स्वयं सेवन न करें, आप यदि दूसरों को दान कर देते हैं तो ज़्यादा श्रेष्ठ है। वैसे कोई दोष नहीं है, आप सेवन कर सकते हैं। मीन और धनु राशि के जातक यदि केला नहीं सेवन करते हैं आज के दिन या गुरुवार के दिन तो उनके लिए बहुत श्रेष्ठ है। तो मीन और धनु के लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग केला का सेवन न करें, गुरुवार और Ekadashi तो बिल्कुल भी न करें।
तो ये काम कर लीजिएगा। और भगवान विष्णु की पूजा के बाद चाहे तो ओम राम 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 इति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तत्तुल्यम राम नाम बरानने ये मंत्र जप लीजिएगा, चाहे तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर लीजिएगा। कर्ज की बहुत बड़ी दिक्कत है, किसी घनघोर समस्या में पड़ गए हैं, कोई बहुत बड़ी बीमारी है, तो आप गजेंद्र मोक्ष का पाठ कर लीजिएगा। यदि पूजा पाठ का पूर्ण फल आपको नहीं प्राप्त हो रहा है तो आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करिएगा। आपके ग्रहों की स्थिति समझ में नहीं आ रही है तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करिएगा। अब कुछ लोगों की बात होगी कि विष्णु सहस्त्र नाम तो हमें समझ में नहीं आता है, तो चलिए नहीं समझ में आता है तो आप हमारी वेबसाइट पर जाइएगा, गूगल में जाकर Margdarshan Sadhana dot com, Margdarshan Sadhana dot com search करेंगे तो वहाँ मैंने अपने हिसाब से और आपकी परेशानियों को ध्यान में रख करके विष्णु सहस्त्रनाम अपलोड किया है, तो उस पर जाके आप वीडियो भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ जाके आप पढ़ सकते हैं। तो ये काम आप अवश्य कर लीजिएगा। और दोस्तों ये पूजा विधि, ये पारण का समय मैंने सब कुछ बता दिया आपको, तो आप उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी और, और अच्छी लगती है तो दूसरों के साथ शेयर करिए। तो चलिए मिलती हूँ अन्य वीडियो में, धन्यवाद।